साथियो सबसे पहले तुम्हें लोक सभा के जितने भी डूली एरक्टेड मेंबर्स हैं सबको अपनी तरफ से हारदिक बढ़ाई देता हूँ और अन्य सभी को अपनी तरफ से इस उसर पर हारदिक शुक्ताम नहीं देता हूँ साथियो आप सबको जानकारी है कि आज हम भारती जन्ता पार्टी के संसदी दल के नेता वा यंडिये संसदी दल के नेता वा लोक सभा में नेता के चैन के लिए यहां पर हम सब एकत्रित हैं मैं समझता हूँ कि मौधी जी का नाम इन सारे पदों के लिए सबसे योग उफयोग और सर्वत्ताम और साथियो यह बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मंत्र मंडल में उनके सहयोगी के रूप में उनकी कारिशंता उनकी कारिकुशलता दूरदर्चिता प्रामणिक्ता को मैंने प्रत्यक्ष देखा है और क्यों मैंने ही नहीं देखा है बलकि समस्त देश्वासियों नेशी देखा है हम सब के लिए प्रसंद्था का विश्य है कि यंडिये की सरकार ने दस वर्सों में उनके नेत्रत में देश की जो सेवा की है उसकी भारत में ही नहीं बलकि दुनिया के दूसरे देशों में भी उसकी प्रसंद्था हो गई हम सब को जस्तों भाग्य प्राप्त हुआ है कि तीसरी बार हम लोगों की यंडिये की सरकार बनने जा रही है साथियों 1962 के बाद पहली बार कोई राजनेता लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनने देए जहां तक मेरी जानकारी है मित्रों लोगतांत्रित देशों में पुरे विश्यों में तीसरी बार यह उसर गी किसी को प्राप्त हो रहा है तो हमारी यंडिये को यह उसर प्राप्त हो रहा है और साथियों हम लोग स्वभाग्य साली हैं कि मोधी जी जैसा है एक जन्न कल्यान कारी है और संबेदन सील प्रधान मंतरी हम लोगों को मिलने जा रहा है इनकी नेत्रत श्मता इनकी कारेकुसलता इनका व्रीजन इसके कारण मैं मानता हूँ कि हमारे यंडिये परिवार में भी व्रिद्धी हुई है हम सब की पहचान गठवंदन धर्म का निर्वाह करने वाले एक ऐसे परिवार के रूप में हुई है और यह सिलसला जब आदनी अटलवी हारी वाज पे भारत के प्रधान मंत्री थे उसी समय से प्रारंब हुआ है और मैं यस्पश्ट कर देना चाहता हूँ एलाइंस गठवंधन यह हमारे लिए कंपल्सन नहीं है बलकि हमारा यह कमिट्मेंट हमें भारत को ही एक सक्षम संब्रिद विक्सित स्वाभिमानी और ससक्त राफ्ट के रूप में आगे ले जाना है और मैं कह सकता हूँ कि पिछले दस वरसों में मोडी जीके नितर्ट में भारत की दशा दिशा मनो दशा में एक क्रान और साथियो पिछले दस वरसों में आज देश इस दौर में पहुंच गया है जहां देश ही नहीं सारी दुनिया को ये भरोसा हो गया है कि भारत देश विक्सित होने के साथ साथ समुचे विश्व को नेत्रित्व और नई निशा देने का सामर्थ रखता है और साथियो आज देश अपने आपको दस्कों के लिए नहीं बलकि सदियों के लिए मजबूत बनाने की दिशा में अग्रसर हो चुका है और मैं मानता हूँ कि इस काम को और अधिक गटी देने के लिए मोदी जी से बहतर और कोई दूसरा नाम नहीं हो दखता है इसलिए इसलिए भारतिय जन्तापार्टी के संसदिय दल के देता यों यंडिये के संसदिय दल के नेता वो लोग सभा के नेता के रूप में मानि नरंद्र बोदी जी के नाम का प्रस्ताव करता प्रस्ताव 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 करता है